जितनी भी धमकियां दे रहे हैं, कोई संगठना है, कोई मुस्लिम संगठना से मुझे कंटिन्यू 10 दिन से धमकियां आ रही है।
यहाँ पे उद्धव ठाकरे की अहंकार और कठोर नीति नागपुर में भी पता चली कि पुलिस के माध्यम से हमें रोकने का काम किया। जय संविधान, जय संविधान। पुलिस प्रशासन ने शांतिपूर्वक हमको आरती करन दिया, इसलिए पुलिस प्रशासन के धन्यवाद। पर हनुमान भक्त और रामभक्त उद्धव ठाकरे को सबक सिखाएंगे कि महाराष्ट्र के अंदर राम और हनुमान का नाम लेना मना है, उसका विरोध कर रही है ठाकरे सरकार। ये पूरे देश की जनता देख रही है।
मुझे लगता है संकट मोचन की याद सभी को आने लगी और संकट में संकट मोचन को याद सभी ने करना चाहिए, उसमें कोई भी बाधा कोई नहीं ला सकता। और मुझे लगता है 36 दिन के बाद
उद्धव ठाकरे को
100% उद्धव ठाकरे जी को इसके अलावा कोई काम नहीं रहा है। सिर्फ संकट मोचन के नाम पे कोई भी भक्ति करते हैं तो उनको रोकने का काम, उनको विरोध करने का काम, उनको जेल में डालने का काम ये सिर्फ उद्धव ठाकरे जी कर रहे हैं। मंदिर में आके हनुमान चालीसा पढ़ा, आरती की और शनि को यही प्रार्थना की, शनि भगवान को कि शनि जल्द से जल्द मेरे महाराष्ट्र से दूर हो, मेरे महाराष्ट्र के लोगों का कल्याण हो। मुझे लगता है कि जितनी भी धमकियां दे रहे हैं, कोई संगठना है, कोई मुस्लिम संगठना से मुझे कंटिन्यू 10 दिन से धमकियां आ रही है, पर NavneetRana, Ravi Rana महाराष्ट्र के बच्चे हैं, बेटे बेटी और बहू हैं, तो ये महाराष्ट्र कोई धमकी देने से हम डर नहीं जाएंगे। लड़ाई हमारी ऐसी रहेगी और कल्याण तक लड़ते रहेंगे।
जान गई तो भी हनुमान का नाम लेंगे। चलो।
मला असं वाटतंय ते म्हणतात हनुमान चालीसा वाचली तर मारून टाकू।